अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ काबुली वटाने का पुलाव। वो जो हम छोले बनाते हैं ना, जिससे छोले वाले वटाने, उसी का पुलाव बनाने जा रही हूँ। कुछ भी था नहीं घर के अंदर तो मैं यही बना रही थी, तो सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। थोड़ा सा नया है मेरे लिए, मैंने इससे पहले कभी ये बनाया नहीं है, लेकिन बहुत टेस्टी बना था ये वटाने, छोले वाले वटाने, जिसको मैंने उबाल के रख लिया है। यहाँ पे मैंने कुछ गरम मसाले ले लिए, अक्खे खड़े गरम मसाले, तेज पत्ता, लौंग, काली मिरी, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची और दो बड़े टमाटर को काट लिया है मैंने, और दो कांदों को, बड़े कांदों को मैंने पतले पतले स्लाइसेस में काट लिया है। और जो कुकर में अभी मैंने वो वटानों को उबाला है, वही कुकर को वापस खंगाल के मैंने चढ़ा लिया है गैस पे। और ऑयल गर्म होने के बाद मैंने ये गरम मसाले, जो खड़े गरम मसाले थे, वो मैंने ऐड कर दिए। आप कोई भी गरम मसाला ऐड कर सकते हैं अपनी चॉइस से। तो बस इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी ये ऑनियन जो मैंने काट के रखे थे। इसको अच्छा लाल करना है, जब ये लाल ब्राउन हो जाएगा तो इसके बाद उसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। और ये ये वाला जो पुलाव है ना, ये बहुत टेस्टी बना था, बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। आ, वैसे तो हम लोग चने के चने का पुलाव बनाते हैं, वो चने की दाल का पुलाव बनाते हैं हम लोग, लेकिन ये वाला मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया और बहुत टेस्टी बना था। आप भी ट्राई कर सकते हैं घर पे अगर आपके पास छोले होंगे तो। थोड़ा डिफरेंट टेस्ट था तो ऐसा है। और जब ये कांदे लाल हो गए तो मैंने इसके अंदर अदरक लहसुन ऐड कर दिया। अदरक लहसुन ऐड करने के बाद अच्छे से इसको भूनेंगे जब तक अदरक लहसुन मतलब अपनी खुशबू ना छोड़ दे। और उसके बाद फिर मैं ऐड करूँगी इसके अंदर जो टमाटर मैंने काट के रखे हैं वो टमाटर ऐड कर रही हूँ। एक्चुअली ये कौन सी रेसिपी है पता है, जो घर में अवेलेबल है, मतलब जो घर में अवेलेबल था मैंने वो यूज़ करके ये पका दिया। कोई मतलब ऐसा नहीं था कि इसमें दही डालना है, टमाटर नहीं डालना है, ऐसा कुछ नहीं। मेरे पास जो अवेलेबल था मैंने उसी में बनाया दिमाग लगा के, तो ऐसा है। और इसमें टमाटर ऐड करने के बाद मैंने इसमें थोड़ी सी हल्दी की बुक्की ऐड कर दी और मिर्ची की बुक्की ऐड करूँगी। अगर हम आपको लाल मिर्ची की बुक्की नहीं ऐड करना है तो आप हरी मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं, वो भी अच्छा लगता है, लेकिन आ, मैंने लाल मिर्ची की बुक्की ऐड की है। और ये टमाटर को अभी अच्छे तरीके से गला लेना है, थोड़ा ढक के पकाऊंगी तब तक टमाटर गल नहीं जाता। और जब टमाटर गल जाएगा तब मैं इसके अंदर डालूँगी ये जो गरम मसाला मैंने पीस के रखा था ना घर के अंदर, गरम मसाला बुक्की, आपके पास जो भी गरम मसाला हो, कोई भी मसाला हो, मटन मसाला हो, वो भी आप ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर ऐड कर दिया है। उसके बाद इसको थोड़ा सा चला लूँगी और फिर उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी ये जो मैंने छोले बॉईल करके रखे हैं ना, ये वाले, ये अच्छे ये अच्छी तरीके से गले हुए छोले हैं, पूरी तरह से गले हुए हैं। क्योंकि अभी चावल डालने के बाद हमें ज़्यादा सीटी तो करनी है नहीं, सिर्फ एक दो सीटी ही करनी होती है जितना चावल को पकने के लिए टाइम लगता है। इसलिए मैंने इसको पहले ही हल्दी और नमक डाल के उबाल के रखा था।
तो ऐसा है। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी चावल जो मैंने धो के रखे, और ये बासमती चावल अक्खे लंबे वाले बिरयानी वाले नहीं हैं, वो मेरे लंबे बासमती वाले ख़त्म हो गए बिरयानी वाले चावल, तो ये डेली यूज़ के चावल थे तो मैंने यही ऐड कर दिया। बस इसको अच्छी तरीके से मिला लूँगी। और चावल को पकने के लिए जितना पानी लगता है उसका मतलब चावल के हिसाब का डबल पानी मैं ऐड करती हूँ चावल के अंदर, लेकिन इसके अंदर ऑलरेडी छोले के पानी पानी था इसलिए मैंने थोड़ा कम पानी ऐड किया है, नहीं तो चावल बहुत ज़्यादा चिकट हो जाते थे। तो चावल अपने चावल के हिसाब से अपना पानी बैलेंस करके आप डाल सकते हैं। उसके बाद मैं इसका कुकर बंद कर दूँगी और इसको दो सीटी लगा दूँगी। और गैस बंद रखा था मैंने दस मिनट के लिए, मतलब कुकर खोला नहीं था। दस मिनट के बाद मैं कुकर खोल रही हूँ, आप देख सकते हैं। और ये कुछ इस तरीके से पक के तैयार हुई है। ये छोले का पुलाव बोल सकते हैं या Kabuli Pulao बोल सकते हैं, अरे कुछ भी बोल सकते हैं। खाने को नाम देख के पता है ना, मैं लिमिटेड नहीं करती, मैं बस कुछ भी बोलती हूँ, बस खाना अच्छा होना चाहिए, टेस्टी होना चाहिए। और ये टेस्टी था। अगर आप लोगों के पास धनिया पुदीना यानी कोतमीर पुदीना कुछ भी होगा ना अगर घर में, तो चावल और Kabuli chana डालने के बाद जब पानी डाल रहे हैं ना हम लोग, तो कुकर का ढक्कन लगाने से पहले वो काट के डाल दीजिए। बहुत अच्छी खुशबू भी आएंगी और बहुत अच्छा टेस्ट भी निखर के आएगा ये पुलाव का। तो ऐसा है। और इसी तरह से हम मटर पुलाव भी बना सकते हैं, मतलब जो हरे बटाने होते हैं ना वो वाले, सेम यही प्रोसीजर में। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो।